The world Mac. Let's identify the creator of the universe.
Vote देने से पहले ये जान लो, हमारे India में लोकसभा इलेक्शन चल रहे हैं और हमारे पास सिर्फ एक मौका है कि हम अपने देश की भलाई के लिए एक अच्छा Prime Minister चुन सके। और अगर हमने सेल्फिश होकर Vote दिया या केयरलेस होकर Vote देने ही नहीं गए, या Vote तो देने गए लेकिन NOTA का बटन दबाकर आ गए, इन तीनों ही केसेस में नुकसान हमारा ही है, हम सबका है, हमारे India का है। 2014 से लेकर अब तक यानी पूरे 10 सालों से पीएम की कुर्सी पर बैठे Narendra Modi ji ने देश का जो हाल किया है वो अब किसी से छुपा नहीं है। करप्शन, dictatorship साफ साफ दिखाई दे रही है। Electoral Bonds के नाम पे करोड़ों अरबों रुपयों का स्कैम, करप्शन को ख़त्म करने की जगह करप्शन को बढ़ाने वाले करप्ट पॉलिटिशियंस के बीजेपी ज्वाइन होते ही उन लोगों पर चल रहे करप्शन, क्रिमिनल और भी तरह तरह के केसेस हटा दिए गए, उन्हें क्लीन चिट दे दी गई। अब ये सब तो गोदी मीडिया हमें बताने से रहा, लेकिन India के जाने माने यूट्यूबर्स ने हमारी आंखें खोलने की कोशिश ज़रूर की है। सबसे पहला नाम तो dhruv rathee का ही आएगा, जिन्होंने करप्शन, dictatorship और ब्रेन वॉश की अवेयरनेस फैलाई। फिर the deshbhakt owner akash banerjee, priya jain, mohak mangal, nitish rajput, gaurav thakur etcetera. खैर, सच के सामने आने के बाद भी Narendra Modi ji brainwash करने की कोशिश कर रहे हैं। Corruption, inflation, unemployment, women safety, Manipur issue, farmer issues, education, development जैसे मुद्दों की जगह Narendra Modi ji धर्म के नाम पर Vote मांग रहे हैं। तीसरी बार पीएम की कुर्सी पाने के लिए इनका Vote मांगने का तरीका बड़ा ही कैजुअल है। NOTA, none of the above. अगर आप भी सोच रहे हैं कि आप तपती धूप में Vote देने के लिए घर से बाहर निकलेंगे और लंबी लाइन में लगने के बाद अपनी बारी आने पर NOTA का बटन दबाकर घर चले आएंगे, तो आप उनसे भी ज़्यादा घाटे में हैं जो Vote देने जाने की जगह घर में चिल कर रहे थे। जी हाँ, क्योंकि आज के टाइम पर NOTA के पास कोई पावर नहीं है। अगर NOTA को majority vote मिलते हैं, वो नंबर वन पर आता है, तो भी नंबर टू पर आने वाले candidate को विजेता बना दिया जाएगा। तो आपका Vote तो गया ना NOTA के साथ पानी में। और अच्छे से NOTA को समझना है तो the deshbhakt का ये वीडियो देख सकते हो। इसी तरह priya jain ने भी एक वीडियो बनाया है, what if NOTA wins. तो अब क्या NOTA को Vote ना दे तो किसको दे? तो गुरु, इतने कैंडिडेट्स में कोई तो होगा जो बुराई में सबसे नीचे और अच्छाई में उन सबसे ऊपर होगा। कोई एक candidate तो होगा जो अपने साथ साथ देश की भलाई का भी सोचता होगा। इसके लिए या फिर ये कहूँ, हमारे आने वाले पाँच सालों की बेहतरी के लिए हमें खुद फैक्ट चेक करना होगा कि आखिर कौन सा है वो candidate जो बाकियों के मुकाबले ज़्यादा डिजर्व करता है पीएम की कुर्सी। वो कहते हैं ना, बड़े नुकसान से बचने के लिए छोटा नुकसान उठाना पड़े तो उठा लो, तो Vote ज़रूर देना।
तो अब तक हमने जाना वोट देना हमारा हक तो है ही, लेकिन इस बार वोट देना हमारे हक के साथ साथ हमारी जिम्मेदारी भी है। और आज के वक्त में NOTA का बटन दबाना अपने वोट को और अपने वोट की पावर को वेस्ट करना है। अगर NOTA को ठीक से पावर दी गई तो NOTA का बटन दबाना फ़ायदेमंद हो सकता है, लेकिन फ़िलहाल तो NOTA एक स्कैम से कम नहीं है, क्योंकि NOTA के ऊपर आने वाला या NOTA के नीचे आने वाला ही विजेता कहलाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इसका चैनल तो पॉलिटिकल चैनल नहीं है, तो फिर ये क्यों पॉलिटिकल वीडियोस बना रहा है? तो मैं खुद ही आपको बता देता हूँ। तो जैसा कि हम सब जानते हैं, बड़ी ताकत के साथ आती है बड़ी जिम्मेदारियाँ। देश का पीएम बनने के बाद एक इंसान के पास देश की जिम्मेदारियाँ संभालने की ताकत आ जाती है और एक अच्छा इंसान ही अपनी जिम्मेदारियों को समझकर अपने से पहले लोगों का भला सोच सकता है। और एक अच्छे इंसान को अच्छा इंसान बनाने में उसके रिलीजन का बहुत बड़ा रोल होता है। और जैसा कि हम सब जानते हैं, इस दुनिया में कई सारे रिलीजन है और हर इंसान अपने रिलीजन के हिसाब से बताता है कि फ़लाँ ने हम सबको बनाया, फ़लाँ ने हम सबको बनाया। लेकिन ये तो एक फैक्ट है, जिसने भी हम सबको बनाया और सब कुछ बनाया है, वो ये कभी नहीं चाहेगा कि हम इंसान एक दूसरे को धोखा दे या नुकसान पहुंचाएं या अपनी पावर का गलत इस्तेमाल करें अपने से कमज़ोर लोगों पर। हमें बनाने वाला हम सबको एक अच्छा इंसान बनाना चाहता है, ताकि इस दुनिया से जाने के बाद एक अच्छे इंसान को वो मिले जो वो डिज़र्व करता है और एक बुरे इंसान को वो मिले जो वो डिज़र्व करता है। इससे मुझे कुरान की एक आयत याद आ गई, अल्लाह तुम्हें सज़ा देकर क्या करेगा अगर तुम शुक्रगुजारी करते रहो और बा ईमान रहो। अल्लाह बहुत कदर करने वाला और पूरा इल्म रखने वाला है। खैर, इससे हमें समझ आता है कि एक अच्छा इंसान होना बहुत ज़रूरी है। शुक्रगुजारी से याद आया कि एक पीएम को भी अपने देशवासियों का भी शुक्रगुजार होना चाहिए, जिन्होंने उस पर यकीन करके उसे पीएम की पावर दी। और एक अच्छा इंसान जानता है कि बड़ी ताकत के साथ आती है बड़ी जिम्मेदारियाँ। आइए देखते हैं अच्छे इंसान से जुड़े कुरान की कुछ आयतें। क्या लोगों को भलाइयों का हुक्म करते हो और ख़ुद अपने आप को भूल जाते हो? अल्लाह तुम्हें ताकीदी हुक्म देता है कि अमानत वालों की अमानतें उन्हें पहुंचाओ और जब लोगों का फ़ैसला करो तो अदल व इंसाफ के साथ फ़ैसला करो। आखिरत का ये भला कर हम उनके लिए मुकर्रर कर देते हैं जो ज़मीन में ऊंचाई, बड़ाई और फ़ख्र नहीं करते, ना फसाद की चाहत रखते हैं। परहेज़गारों के लिए निहायत ही उम्दा अंजाम है।
वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आप लोगों की क्या राय है कमेंट ज़रूर कीजिए। मेरे नए वीडियो आने तक आप भी हम सभी के असली Creator को पहचानने की कोशिश करें। कहीं ऐसा ना हो जाए कि लोगों के पीछे चलते चलते हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए और तब हमें पता चले कि हम जिनकी वर्शिप दुनिया में कर रहे थे वो तो खुद हमसे पहले के इंसानों के Creations थे। मेरा मानना है कि वर्शिप Creator की होनी चाहिए, ना कि Creation की।